काम क्या करते हैं? यह अपनी करियानी की दुकान है, जाती है, बस वो ही चलाते हैं। और घर? अरे भेन, घर भी अपना है, अल्ला का दिया सब कुछ है, बस एक चांद से कुपसूरा दुलहन की जरूरत है, और हमें कुछ भी नहीं चाहिए। मेरी भी दो ही शर्ते हैं, पहली यह किने का अगले हटे होगा और बिलकुत साथकी से होगा, और दूसरा यह कि इनकी शादी और बच्चों के बारे में कोई जिकर नहीं होना चाहिए। जी जी नहीं करेंगे, आप लड़की को तो बुलाईए। बुलाती हूँ, लाइवा बेटा, ज़रा एमल को बुला के लाओ। लड़की माशाळला, बहुत खुबसुरत है। आप देखेंगे ना, देखते ही रह जाएंगे। चाह बन गई? हाँ, एमल यह चाह ले जो अंदर। एमल ही कियो? तुम लेके जाओ यह सब? तुम लेके जाओगी ना, तो सादा फाइदा होगा सबका। चलो जल्दी से लेके जाओ जाओ, जल्दी करो जल्दी करो, क्यों खड़ी हो यहाँ पर, जल्दी करो वैसे आपने बताया नहीं आप लड़की की क्या लगती है। कुछ नहीं, पस यतीम, घरीब, लावारिस लड़किया हैं, उनको हमदर्दी में रख लिया, उनका निकाह कराना चाहते हैं। अल्दी कुर्बान को लड़की पसन आजए, जिस तरह आप नेक काम कर रही हैं, आजकल ऐसे लोग कहां करते हैं। राबिया जीव, वैसे भी ऐसे नेक काम बहुत करती रहती हैं। और गरीब उरतों के मसले तो मिंटों में सॉल्फ करती हैं। अल्दी करते हैं। आसाम कौंड। वालेकमसलाम। हमें लड़की पसने। इसनेक काम में हम आपके साथ जरूर शामिल होंगे। यतीम बे सहारा को सहारा देना तो हमारे नवी की सुननते है। हमाई तरफ से रिष्टा पक्का समझे है। बस यह बता हम निका के जिल्हादा है। निका का मैं आपको एक दूने बताऊंगी। लेकिन इतना मैं बता दूँ कि अगले हफ्ते ही होगा। जी, हमें इंतिजार रहेगा। पैसे हम रिष्टा तो पक्का समझे ना? जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल पक्का समझे। तेपूर आप? अच्छा हो, आप आगए। ये लोग… क्या हो रही है? तुम एमल और आइजा का रिष्टा तेया करें। आप रिष्टा तो देखनें, लड़के से तो बात कर लें। लड़का? तुम इस उधेर उमर आदमी को लड़का कह रही है। जैसी लड़किया होंगी, वैसा रिष्टा आएगा ना? मुझे तो कोई पुराई नजर नहीं आरे इसमें। आज तो मैं आइसा का रिष्टा पका करके ही तब नहीं। राविया, यह रिष्टा नहीं होगा, मात खताब। आप लोग प्लीज यहां से जा सकतें। कोई नहीं जाएगा? बहुत हो चुका राविया, बस। यह रिष्टा हो करी रहेगा, आइसा? अरे चलो, चलो, इनको तो मसले ही कुछ हो रहे, चलो बाबा, अपने मामा पे हाथ उठाएं, वो भी इन दो लिड़कियों की वज़ा से, अचलो आप मामा की इसार कर दो खयाल करते हैं आप चुप करो तू, और तुम, तुम जाओ, अपने कमरे में जाओ आज आपने मामा पे हाथ उठाया है, तो आप धक्के दे के हमको घर से निकाल देंगे ना मेरी और मामा की तो को इंपोरेंची नहीं है इस घर में शर्मानी चाहिए तुम्हें, तुम अपनी मा की इस घरावनी साधिश में शामिल थी, तुम्हें पता था ये सब कुछ होने जा रहा है हाँ, पता था, क्योंकि मैं चाती हूँ कि ये लड़कियां हमारी जिंदगियों से दफा हो जाएं बेज़ दूँगा, लेकिन इस तरह नहीं, इस्जत के साथ रुखसत करूँगा सुनलो तुम दोन, ये सम, उन दोनों का किया अबर है मैं जानती हूँ, कि तैम्मुर्गों भी, उन्होंने ताया है जानती करूँगा